प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। दोस्तों, Super 11 में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। खास करके Super 11 आप जानते हैं टीचिंग एग्जाम के लिए है और सुपर टीईटी के लिए महत्वपूर्ण है, तो आज हम लोग उसी के संबंध में कुछ जानकारी यहाँ से अर्जित करने वाले हैं। पहला ही प्रश्न आपका पर्यावरण से रखा गया है और आप इसे देख करके इसका आंसर आसानी से बता सकते हैं। मुझे पूरा उम्मीद है और पूरा विश्वास भी है आपके ऊपर। कह रहा पृथ्वी पर सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिकी तंत्र निम्नलिखित में से कौन है, तो आपको बताना कौन सा ऐसा तंत्र है जो बृहत पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, जलमंडल, जियोम, स्थलमंडल और जैवमंडल। इनमें से आपको बताना है कौन सा सही आंसर है। आप ऑप्शन पे टिक करते रहिए, अपने मित्रों को भी शेयर करते रहिए। चैनल पे जितने लोग देख रहे हैं अपने मित्रों को जरूर शेयर कर दिया करिए, लाइक करना मत भूला करिए। तो जल्दी से बता दीजिए सही आंसर क्या हो रहा है आपका। तो जलमंडल होगा, स्थलमंडल होगा, या आपका जियोम होगा, या जैवमंडल होगा। बात करें अगर पृथ्वी की, तो पृथ्वी पर सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिकी तंत्र जैवमंडल है। कौन है? जैवमंडल है। अगर यहाँ आप देखें तो जैवमंडल बृहत पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आता है। ठीक है, कैसे आएगा? जैवमंडल सामान्य रूप से पृथ्वी की सतह के चारों ओर व्याप्त एक आवरण है जिसके अंतर्गत जंतुओं, वनस्पतियों का जीवन बिना किसी रक्षक साधन के संभव होता है। जैवमंडल मुख्य रूप से तीन संगठनों से मिलकर के बना होता है, जिसमें जैविक संघटक, अजैविक संघटक और ऊर्जा संघटक तीन आते हैं। आपको पता होगा जैविक संघटक आते हैं, अजैविक संघटक आते हैं और कौन आता है? ऊर्जा संघटक। तो पूरे का हेड जो होने वाला है वो कौन है? जैवमंडल होने वाला। अतः हम कहेंगे पृथ्वी पर सर्वाधिक बृहत पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा होगा? जैवमंडल होगा, जो कि आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें कोई डाउट है और कोई भी समस्या आपको आनी चाहिए। आगे एक उद्यान दिया गया है, साथ में उसके साथ कुछ राज्य लिखे गए हैं, राज्य और उससे संबंधित राष्ट्रीय उद्यान दिए गए हैं। यहाँ पे चार राष्ट्रीय उद्यान दिए गए हैं जो कि आपस में सुमेलित हैं। आपने देखा होगा पेपर का एक क्रम होता है कि एक तरफ सूची एक सूची दो दे देता है और उसके बाद कहता है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। ठीक है, यहाँ पे जो चीजें लिखी गई हैं वो ऑलरेडी सुमेलित करके लिखी गई हैं, तो आप इन्हें ऐसे पढ़ लेंगे, सुमेलित किए गए हैं, सभी आंसर सही हैं यहाँ पे। ठीक है, तो देखते हैं, एक है इंतांगती। इंतांगती राष्ट्रीय उद्यान जो है, इंतांगती राष्ट्रीय उद्यान नागालैंड में है। ये प्रश्न आजकल ट्रेंडिंग के दौर में है, आजकल एक जो भी एग्जाम हुए हैं लगभग वहां पे ये प्रश्न पूछा गया है। इंतांगती जो है, तो इसे आप ज्यादा याद करें, इंतांगती जो है नागालैंड का। उसके बाद के जो हैं आपको मोस्टली सभी याद होंगे। ये आपके लिए नया होगा चूंकि अभी ये ट्रेंडिंग में आया है, हालांकि इसको बहुत सारे लोग पहले से जानते थे, लेकिन हायर एग्जाम की कैटेगरीज में जो लोअर टाइप के एग्जाम होते हैं, छोटे एग्जाम होते हैं, जहां पे हाई स्कूल योग्यता रखी गई है, तहां पे ये फोकस क्वेश्चन नहीं था, तो फोकस क्वेश्चन की श्रेणी में से आप रख सकते हैं और आने वाले एग्जाम में ये आपके लिए मददगार भी साबित हो सकता है।
बेताल राष्ट्रीय उद्यान सबको पता झारखंड में है, सिरोही राष्ट्रीय उद्यान सबको पता मणिपुर में है, और इसको गोइंदी राष्ट्रीय उद्यान यह भी आपका एक नया यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है तमिलनाडु में, ठीक है। तो ये दो यहाँ पे नए देखने को मिल रहे हैं जो अभी तक एग्जाम के पैटर्न में थोड़ा सा नहीं थे, ट्रेंडिंग में नहीं थे, तो इसे आप याद करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। एक है इंगतांगती राष्ट्रीय उद्यान नागालैंड का और दूसरा है गोइंदी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ का है, तमिलनाडु का है। ये दोनों आपको याद रखना होगा, बाकी दो तो आपको पहले से याद है। चलिए प्रश्न नंबर थर्ड पे पहुंचते हैं। ये आपकी Super 11 की क्लास है, इसमें हम लोग ग्यारह प्रश्न करते हैं और उन ग्यारह प्रश्नों में आपका जो सिलेबस होता है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी प्रश्न होते हैं। लेकिन आज हमने जो प्रश्न रखे हैं वो सिर्फ पर्यावरण और उत्तर प्रदेश विशेष के ही प्रश्न रखे हैं। तो आज आपके प्रश्नों की संख्या बहुत आसान होने वाली है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को ऐड किया गया है जो आपको जानना चाहिए और पूरा वीडियो देखना चाहिए। अपने मित्रों को भी शेयर करना चाहिए, चैनल पर को लाइक करना मत भूला करिए, जरूर किया करिए, ठीक है। तो देखते हैं, एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा, ध्यान से देखिएगा, एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य पोषण स्तर में स्थानांतरण के पहचान, जब यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण किया जाता है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में, तो ऊर्जा की मात्रा क्या होती है। यहाँ पे उत्पादक होता है, आपको पता है, उसके बाद कंज्यूमर आ जाते हैं। कंज्यूमर में primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer. तो कह रहा ऊर्जा का स्तर क्या होगा। अच्छा, आपको याद होगा लिंडनमान ने एक नियम दिया था, लिंडनमान ने टेन परसेंट का नियम दिया है, आपने पढ़ा होगा दस प्रतिशत का नियम। जब आप प्राइमरी का वो पर्यावरण पढ़ रहे होंगे तो वहां पे सिलेबस में है टेन परसेंट ला। दस प्रतिशत के नियम में कहा गया कि कोई भी ऊर्जा अपने अगले स्तर में दस प्रतिशत ही जाती है, ठीक है। तो अब आप बताइए, जब दस प्रतिशत ही जाएगी तो ऊर्जा की मात्रा अगले स्तर में जाने पे यानी स्थानांतरण होने पर घटेगी, बढ़ेगी या स्थिर रहेगी या घट बढ़ सकती है, क्या हो सकता है? चार ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आप बताइए। आपका आंसर सही आ रहा है तो जल्दी से आंसर बताइए क्या आंसर होगा। तो आंसर आप इसका बता दीजिए ताकि हम बढ़ जाएं। जल्दी बताइए, घटेगी, बढ़ेगी या स्थिर रहेगी, ये आपको बताना है। तो आप कहेंगे क्या होगी, घटती जाएगी, चूंकि दस परसेंट जाएगी तो अगर यहाँ पे मान लेते हैं कि नौ ग्राम ऊर्जा है तो ऊपर जाएगी, मत सॉरी नौ ग्राम से सही नहीं होगा, थोड़ा सा आसान करते हैं। अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे हंड्रेड ग्राम एनर्जी है तो दस परसेंट ही जाएगी तो अगले स्तर में दस ग्राम पहुंचेगी। इस तरह से ऊपर जाते जाते घटती जाएगी, यानी मात्रा क्या होगी, घटेगी। क्लियर हुआ? दस परसेंट का नियम यहाँ पे काम करेगा। निम्नलिखित में से किस प्रकार के वनों में अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है, यानी कौन सा ऐसा वन होता है जहां पर पादप की विविधता अधिक पाई जाती है, ये आपको बताना है।
कह रहा है कि एक ऐसा वन है जिसमें पादप की विविधता अधिक पाई जाती है, यानी डाइवर्सिटी जो है प्लांट की बहुत ज़्यादा होती है। कौन सा ऐसी, ऐसा वन है, उस वन के बारे में बताना है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उपोष्णकटिबंधीय पर्वतीय वन, शीतोष्ण आर्द्र वन या उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। आपको बताना सही आंसर कौन सा होने वाला है, इसके बारे में आपको बताना है। तो आप कहेंगे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो है, यहाँ पे आपकी जो है जैव विविधता यानी पादप विविधता सबसे ज़्यादा पाई जाती है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन प्रकार के वनों में अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है। भूमध्य रेखा के दक्षिण या उत्तर में लगभग 28 अंश के भीतर पाए जाने वाले वनों को उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहा जाता है। कह रहा है कि जो आपकी भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा के 28 डिग्री उत्तर और 28 डिग्री दक्षिण के बीच में पाए जाने वाले वन को हम लोग क्या कहते हैं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहते हैं। अगर ये हमारा ग्लोब हो और इस ग्लोब में ये भूमध्य रेखा है तो यहाँ पर आपका साढ़े तेईस डिग्री पे कर्क रेखा होती है और नीचे जो होती है मकर रेखा होती है। इससे और ऊपर तक आइए, 28 डिग्री पे आइए, 28 डिग्री पे जो होगा 28 डिग्री ऊपर 28 डिग्री नीचे, इस बीच में जो वन पाया जाता है उस वन को हम लोग क्या कहते हैं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहते हैं। और इसी वन में, ठीक है, इसी वन में साढ़े तेईस डिग्री उत्तर को कर्क रेखा कहते हैं, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण को मकर रेखा कहते हैं। लेकिन कह रहा है कि जो 28 डिग्री उत्तर हो चाहे 28 डिग्री दक्षिण हो, इस बीच में जो वन पाए जाते हैं उस वन को क्या कहते हैं, उष्णकटिबंधीय, क्या कहते हैं जल्दी बताइए, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहा जाता है और इसमें पादप विविधता सर्वाधिक पाई जाती है। भारत के राज्यों में उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किस फसलों में अग्रणी उत्पादक है, यानी कौन सी ऐसी फसल है जो उत्तर हमारे उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा होती है। एक जो है नचनिया कह सकते हैं, उसे कभी तो नहीं कह सकते हैं कि यूपी में काबा, तो ये नचनिया ही हो सकता है। ऐसे गाना लिखने वाले, ऐसे कविता पढ़ने वाले, उनको कोई तवज्जो देना ठीक नहीं है। हालांकि सोशल मीडिया की साइट है और लोग हाईलाइट हो जाते हैं, तो उनसे बता दो कि उत्तर प्रदेश में क्या है, कितने फसल में हम अग्रणी हैं, कहाँ कहाँ अग्रणी हैं। हमारे यहाँ तो भगवान भी पैदा हुए हैं, ठीक है, तो हमारा उत्तर प्रदेश कितना महान है, अब इनको कौन समझाए, ठीक है। और उसमें भी कुछ उत्तर प्रदेश के मूर्ख लोग उनके समर्थक में आ गए थे, तो ऐसी चीज़ें नहीं किया करिए। अपने प्रदेश की, अपने परिवार की, अपने देश की इज्जत करना हमारा नैतिक धर्म होता है और करना चाहिए, आपको भी करना चाहिए, सबको करना चाहिए, ठीक है। कोई आपके प्रदेश की बुराई कर रहा है और आप उसके वीडियो शेयर कर रहे हैं, ये अपने आप में ही एक निंदनीय कार्य है। और <laughs> पता नहीं, जो अच्छा कार्य होता है उसको तो आप शेयर नहीं करते हैं, जो बुरा कार्य होता है आप शेयर करते हैं। अब एक क्लास आपके मित्रों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, लेकिन इसे आप शेयर नहीं करेंगे। लेकिन जो हमारे प्रदेश की बुराई करेगा, हमारे देश की बुराई करता है, हम उसे बड़े शौक से शेयर करते हैं, फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर सब जगह भेजते हैं। तो ये थोड़ी सी निंदनीय कार्य होती है, नहीं करना चाहिए, मत किया करिए आप लोग भी। तो चलिए बताइए इसका, भारत के राज्यों में उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किस फसल का अग्रणी उत्पादक है, यानी कौन कौन सी फसल उत्तर प्रदेश में अग्रणी है आगे के उत्पादन में। तो आप कहेंगे गेहूं, आलू और गन्ना। ठीक है, चलिए। प्रथम दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा के लिए अवस्थित है, यानी व्यापार सुविधा के लिए अवस्थित है प्रथम दीनदयाल हस्तकला संकुल, ये आपका इंपॉर्टेंट है, व्यापार सुविधा के लिए जो है अवस्थित है, कहाँ पे है ये आपको बताना है। तो ये आंसर आपको देना है, प्रथम दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र, ठीक है, केंद्र होगा, ये सुविधा केंद्र यहाँ पे नहीं लिखा गया है, केंद्र जो है यहाँ पे केंद्र के लिए जो है अवस्थित है, कहाँ पे अवस्थित है अब आप बताइए कहाँ पे है, केंद्र कहाँ पे है। ये आगरा में है, वाराणसी में, कानपुर में, गोरखपुर में। तो आपका सही आंसर आने वाला है जो वो है वाराणसी। ठीक है, चलिए। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सालय, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ रक्षा अनुसंधान संस्थान अवस्थित है। इतना बड़ा क्वेश्चन है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ रक्षा अनुसंधान संस्थान अवस्थित है कहाँ पे, इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर आपका सही होता है कहाँ पे, मथुरा में। कहाँ पे होता है, मथुरा में। आपका सही आंसर हो जाएगा मथुरा में। आगे बढ़ जाते हैं, नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है, ये तो लगभग सबको पता होगा। नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, तो आप कहेंगे गौतम बुद्ध नगर में है। कहाँ पे है, गौतम बुद्ध नगर जिले में अवस्थित है। उत्तर का कौन सा जनपद दशहरी आम का, उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद दशहरी आम का सर्वोच्च उत्पादक है, तो आप कहेंगे लखनऊ में दशहरी आम सबसे ज़्यादा उत्पन्न होता है। मैंने कहा ना आज सिर्फ हमने उत्तर प्रदेश से ज़्यादा क्वेश्चन रखे हैं और एक क्वेश्चन आपका संविधान से। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा शहर निर्यात विकास केंद्र नहीं है, कह रहा उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर निर्यात विकास केंद्र नहीं है, आपको इसके बारे में बताना है। उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर निर्यात विकास केंद्र नहीं है, यहाँ पे नहीं ऑप्शन में रखा गया है, इसको देख करके आंसर बताना है कि निर्यात विकास केंद्र नहीं है। जल्दी से बता दिए सही कौन सा ऑप्शन होगा, तो आपका आंसर होगा इलाहाबाद। ठीक है, अगर बात करें तो विकल्पों में इलाहाबाद के अतिरिक्त शेष तीन जो दिए गए हैं उन सभी, चाहे वो आगरा हो, खुर्जा हो, मेरठ हो, यहाँ से वस्तुओं का निर्यात होता है। जैसे आगरा की अगर हम बात करें तो यहाँ से सिल्क कारपेट, आगरा से कौन है, सिल्क है और कारपेट है, हस्तशिल्प सामान, संगमरमर उत्पाद, बैग आदि। अगर खुर्जा से बात करें तो पाटरी है, सेरामिक्स है, टाइल्स है आदि। अगर मेरठ से बात करें टेक्सटाइल है, खेल का सामान है, आभूषण के के सामान है, ये सभी क्या होते हैं, यहाँ से निर्यात होते हैं। फिर से देख लेते हैं आगरा से किस चीज़ का निर्माण होता है, किसका निर्यात होता है, तो आप कहेंगे सिल्क कारपेट का, हस्तशिल्प का, ठीक है, संगमरमर का, संगमरमर उत्पाद का, ठीक है, बैग आदि का। अगर खुर्जा से बात करते हैं, खुर्जा से क्या होता है, पाटरी होती है, सिरेमिक्स आता है, जानते होंगे आप सिरेमिक्स, टाइल्स, ठीक, आदि। मेरठ से बात करें टेक्सटाइल्स, खेल के सामान, स्वर्ण आभूषण इत्यादि जो है यहाँ से निर्यात होते हैं। तो कौन निर्यात केंद्र नहीं, वो है आपका इलाहाबाद यानी प्रयागराज। ठीक है, चलिए उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की की पद धारण अवधि होती है कितने दिन तक उत्तर प्रदेश का लोकायुक्त पद धारण कर सकता है? तो उनका पद धारण का समय है कितना दिन? आठ वर्ष तक है। उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की पद धारण अवधि वर्तमान में आठ वर्ष है। पूर्व में इनका कार्यकाल छह वर्ष का था, जिसे लोकायुक्त उपलोकायुक्त विधेयक 2012 द्वारा बढ़ा करके आठ वर्ष कर दिया गया है। तो याद रखिएगा, पहले छह वर्ष था, अब बढ़ा करके आठ वर्ष कर दिया गया है। तो प्यारे मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर हम लोग मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और क्लास के लिए। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद।